नमस्कार जी, मैं संध्या। फ्रेंड्स सुबह सुबह का टाइम और ये देखिए मेरा गार्डन कुछ इस तरीके से बिखरा बिखरा। तो साफ़ सफाई मैंने कर दिया है, बस इनको सही से लगाया नहीं। कुछ प्लांट तो मैंने लगा दिए हैं और कुछ जो है ये ऐसे हैं मतलब कि, और कुछ पॉट वगैरह खाली हैं तो जहाँ तहाँ मैंने उनको भी ऐसे ही रख रखा है। बस सोच रही हूँ कुछ सैपलिंग मैंने ग्रो, कुछ सीड मैंने ग्रो कर रखे, सैपलिंग तैयार होगी तो मैं इनको लगाऊँगी। और ये रोज़ है तो रोज़ में आज मैं सोच रही हूँ fertilizer दे दूँ, काफ़ी दिनों से ये ऐसे ही है। और पानी वगैरह तो डाल दिया करती हूँ बीच बीच में, इसलिए मिट्टी थोड़ी गीली गीली सी भी दिख रही होगी, नमी बने हुए है। बाकी इसमें बर्ड भी आ रही हैं और पत्तियाँ वगैरह सब आने लग गई हैं। तो अब इनको fertilizer की ज़रूरत है, तो जो मैं fertilizer क्या दूँगी आप लोगों से अभी मैं शेयर करूँगी। तो ये देखिए प्लांट मेरे ठीक ठाक से चल रहे हैं, हेल्दी हैं। तो सोच रही हूँ इसमें कुछ मैं फंजीसाइड का स्प्रे वगैरह कर दूँ ताकि इसमें थोड़ी सी पत्तियों की में जो प्रॉब्लम आ रही है वो ठीक हो जाए। और कुछ पत्तियाँ पीली हैं तो वो तो मैं खाद वगैरह दूँगी तो उससे ठीक हो जाएंगी। तो ये देखिए इसमें कुछ ज़्यादा ही पत्ती ये पीली हो गई है। तो इसको अच्छी आज मैं खाद देने वाली हूँ इन प्लांट को ताकि इनकी पत्तियाँ जो है हेल्दी हों और ठीक हो जाए। लेकिन बड़े टिड्डे जो हैं गार्डन में बड़ी परेशान कर रहे हैं, इनका समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करूँ। ये पत्तियाँ ही खा जा रहे हैं, छोटी छोटी पौध जो तैयार हो रही है उनको भी खा जा रहे हैं एकदम से। ये देखिए फूल इसमें आ ही रहे हैं, तो इतने बड़े बड़े ये फूल आ रहे हैं। जैसे जैसे ठंड का मौसम बढ़ेगा वैसे वैसे अच्छी फ्लावरिंग होगी इनमें और फूल की जो साइज़ है वो भी बड़े बड़े से होंगे। तो ये देखिए सारे प्लांट मेरे ठीक ठाक से चल रहे हैं और काफ़ी हद तक गमले खाली हो गए हैं। तो ये ये fertilizer है, तो ये देखिए वुड ऐश है ये मेरे पास, और ये नीम खली है, ये बर्मी कंपोस्ट है और ये बोन मील पाउडर है। मैंने आप लोगों से बोन मील पाउडर वगैरह और बर्मी कंपोस्ट में ऑनलाइन मैंने मंगवाया था तो शेयर किया हुआ है। तो ये देखिए कुछ ये मतलब है मेरे पास fertilizer. और आज मैं सोच रही हूँ पूरा कंप्लीट खाद ही प्लांट को दूँ। और ये देखिए ये थोड़ी सी चाय की पत्ती है, ये मतलब यूज़ की हुई अच्छे से धुली और सुखा रखी चाय की पत्ती है। ये एनपीके का अच्छा सोर्स होता है चाय की पत्ती। और ये थोड़ा सा गोबर की खाद है, तो साल भर से तो मेरे पास गोबर की खाद रखी हुई है और मतलब पूरी तरह से डिकम्पोज्ड है। और जिनके यहाँ से मैंने मंगवाया था उनके पास भी ये साल भर पुरानी थी, कहने का मतलब ये दो साल पुरानी काउडंग कंपोस्ट है। तो ये ड्राई हो चुकी है अच्छे से, तो मैं सोच रही हूँ कि इनको अच्छे से मिक्स कर दूँ। तो अच्छे से मैं मतलब मिक्स करके तभी डालूँगी। और मतलब बरसात के बाद ये पूरा कंप्लीट fertilizer है rose plant के लिए। और आ, मतलब आज जैसे बरसात बारिश के बाद जो मैं खाद दूँगी वो काफ़ी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में दूँगी। और उसके बाद फिर मैं धीरे धीरे थोड़ा कम कम करके हर महीने में दूँगी या पंद्रह बीस दिन पे जो भी दूँगी तो थोड़ा कम कम करके ही दूँगी। और लिक्विड fertilizer जो है वो मेरा अब चलता रहेगा सर्दियों में। तो ये जो है मतलब एक अच्छा fertilizer है rose plant के लिए। तो इनको सभी तरह के प्लांट को भी दे सकते हैं, फ्रूट वाले प्लांट को भी दे सकते हैं, सब्जियों वाले प्लांट को भी दे सकते हैं। और ये rose plant जो हैवी फीडर प्लांट होते हैं उनको भी और गुड़हल वगैरह में भी डाल सकते हैं। तो मैं यही fertilizer ज़्यादातर बरसात के बाद पौधों में डालना पसंद करती हूँ, इसी तरीके का कंप्लीट। हाँ, यदि अगर मेरे पास नहीं कुछ होता है तो देखिए गोबर की खाद तो ईज़िली मिल ही जाती है, तो फिर मैं केवल गोबर की खाद भी भी डाल देती हूँ। तो फ़िलहाल मेरे पास है ये सब, तो मैं डाल दे रही हूँ अच्छे से इनको मिक्स करके। तो ये काफ़ी हद तक देखिए मैंने मिक्स कर दिया है। और ये मतलब लकड़ी की खाद, लकड़ी की जो राख होती है वो मेरे पिछले साल की ही राख है, अब इस बार भी मैं स्टोर करके रखूँगी। तो ये मैं बीच बीच में डाला करती हूँ लगभग लगभग सभी प्लांट में। तो अब ये कंप्लीट हो गया है ये। और इस तरीके की खाद जो है अगर प्लांट रिपोर्ट कर रहे हैं और इस तरीके की खाद अगर आप बना के डालते हैं तो फिर समझ लीजिए कि आप खाद नहीं भी डालेंगे पूरे सीज़न में तो भी आपका प्लांट इजीली चलता रहता है। और मेरा मानना ये है कि कोई भी प्लांट जो होता है वो खाद की वजह से नहीं, अच्छी मिट्टी बनने के उससे मतलब चलता है। खाद तो हम ऊपर ऊपर से जो डालते हैं डालते भी हैं, तो अच्छी मिट्टी होती है प्लांट की तभी वो अच्छे से चलता है। तो खाद थोड़ा कम भी रहता है तो मिट्टी अच्छी रहती है तो भी प्लांट अच्छे से चलता है। तो अब ये देखिए, ये है मेरे मिट्टी थोड़ी गीली है, हालाँकि आप अगर खाद डालते हैं थोड़ी मिट्टी ड्राई कर लीजिएगा, एक दो दिन पानी मत दीजिएगा, तब उसके बाद गुड़ाई करने के बाद डालिएगा। तो ये देखिए रिम के किनारे किनारे मैं ऐसे गुड़ाई कर दे रही हूँ, मिट्टी में नमी काफ़ी अच्छी है। तो रिम के किनारे किनारे ही फीडर रूट होती हैं, तो उसमें ही मतलब इसीलिए खाद जो है रिम के किनारे ही, गमले का जो रिम होता है उसके किनारे ही डालना चाहिए। तो ऐसे किनारे किनारे हल्का हल्का सा गुड़ाई कर लीजिए और जगह बना लीजिए ये। और ये देखिए इस तरीके से मैं किनारे ही खाद डाल दूँगी। तो अच्छी अच्छे अमाउंट में मैं खाद डालूँगी। जैसा कि मैं बता रही हूँ कि बारिश के बाद जो है ये मैं पहला खाद दे रही हूँ गुलाब को, क्योंकि बारिश में इस बार बारिश तो ठीक ही ठाक हो गई और इतना पानी हुआ कि मतलब इसमें जितना भी न्यूट्रिएंट्स था मिट्टी का वो निकल ही चुका था, बह चुका था। और गुलाब जैसा कि हैवी फीडर होता ही है तो उसको अच्छे अमाउंट में खाद मिलना चाहिए। तो मैं इसको इस बार जो है अच्छे अमाउंट में ही खाद डाल रही हूँ। तो इसे डालने के बाद मिट्टी से इनको हम ढक देंगे। मिट्टी से ढकने से क्या होगा कि अगर हम पानी डालेंगे तो वो उछल के जो खाद है वो बाहर आएगी नहीं। तो इस तरीके से। और उसके बाद आप इसमें पानी डाल दीजिए। मैं तो ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी, थोड़ा ही डालूँगी, लेकिन आप खाद डालने के बाद भरपूर पानी डाल दीजिए। लेकिन हाँ, इतना मत पानी डालिएगा कि मिट्टी से बाहर निकलने लग जाए पानी। तो अब इस तरह से मैं सभी गमलों में डाल देती हूँ खाद, फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ। ये देखिए, अब मैंने सब में लगभग लगभग खाद डाल दिया है। ये देखिए, लगभग लगभग सभी में खाद डाल दिया है और अब मैं थोड़ा पानी डालूँगी। ये दिखाने के लिए आप लोगों को मैं थोड़ा पानी डाल दे रही हूँ, नहीं तो मिट्टी में तो इतनी नमी है, अगर मैं नहीं भी डालती, एक दो दिन बाद डालती तो चलता, लेकिन आप लोगों को दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ ये इस तरीके से। तो इस तरीके से आप सभी प्लांट में जो है इस समय खाद डाल दीजिए। इस समय का मौसम बहुत अच्छा है, अगर इस समय खाद पड़ेगा तो फिर उसके बाद जो आने वाला मौसम है इसमें कि इनके खिलने का टाइम हो जाएगा, तो ये फिर अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। और बाकी ये नींबू का प्लांट देखिए, तो इसमें नींबू इस बार थोड़ा कम आए हैं क्योंकि मैंने इस बार केयर बहुत थोड़ा कम ही किया था इसका, लेकिन आए हैं। और ये मेरा बारहमासी नींबू है, तो ये लेकिन बहुत ही खट्टा नींबू है। ये छोटे-छोटे हैं देखने में, लेकिन बहुत ही रसीले और खट्टे हैं। और ये मेरा पान का प्लांट, ये देखिए ये कितना चौड़ा चौड़ा, ये बनारसी पान है, ये देखिए। और ये देसी पान है, ये ये भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं, काफ़ी हेल्दी हैं। और बाकी इस तरह से है, ये पर्सनल पोर्चुलाका मुझे हटाना है हैंगिंग प्लांटर से, तो इनको हटा के अब मैं दूसरे सीजनल प्लांट ही इसमें लगाऊंगी और इनको धीरे धीरे ठीक से अरेंज करूँगी। अब नीचे क्या है कि घर में भी लोगों की इस समय मौसम बदलने की वजह से तबीयत ख़राब सी हो गई थी, तो इस वजह से गार्डन का काम मैं थोड़ा धीरे ही कर रही थी। कर तो थोड़ा ही थोड़ा रोज़ रही थी, डेली रही थी, आप लोगों से बस शेयर नहीं कर रही थी, लेकिन फैमिली मेम्बर्स को भी देखना ज़रूरी है, थोड़ा सा उनकी हेल्थ का भी मतलब थोड़ा ध्यान रखना ज़रूरी है। तो गार्डन का काम भी उसमें धीरे थोड़ा कम हो गया था, धीरे ही हो रहा था, लेकिन हाँ अब सब स्वस्थ हैं, तो अब गार्डन का काम मैं तेज़ी से करूँगी और वीडियो भी आप लोगों के पास जल्दी जल्दी आएगी। तो इस तरीके से ये देखिए मेरा गार्डन ठीक है और साफ़ सफाई भी।